हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे M I Redmi Note 11 Pro में और Vivo T one five G में। देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। तो वीवो की है डिस्प्ले 6.58 इंच की, रेजुलेशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको I P S L C display मिलती है। एम आई की है डिस्प्ले six point sixty seven inch की और इसका है रेजुलेशन एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है और आपको एम आई में पंच होल कैमरा मिलता है। वीवो में है वाटर ड्रॉप नोच। दोनों में आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है और डिस्प्ले क्वालिटी में एम आई बेस्ट है क्योंकि इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो वीवो का है स्नैपड्रैगन का 695 का, सी पी यू है two point two gigahertz octa core का, सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट और जी पी यू है 619 का। एम आई का है प्रोसेसर मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स का, सी पी यू है टू पॉइंट जीरो पाँच गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा कोर का, ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है जी सत्तावन का। प्रोसेसर क्वालिटी में वीवो बेस्ट है। बात करते हैं बैक कैमरा की, तो वीवो का है ट्रिपल मेन कैमरा है पचास का, फिर टू का, फिर टू का। एम आई का है क्वाड में मेन कैमरा एक सौ आठ पिक्सल का, फिर एट का, फिर टू का और फिर टू का। बात करते हैं फ्रंट कैमरा की, दोनों का सेम है, सोलह पिक्सल का मिल जाता है। बात कर लेते हैं बैटरी लाइफ की, तो दोनों में आपको सेम मिलती है, पाँच हज़ार एम एच की मिल जाती है। दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। और अब बात कर लेते हैं चार्जर की, तो वीवो में तो आपको मिलता है 18 वाट का, एम आई में है 67 वाट का। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। दोनों में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर है। और बात करते हैं सिम की, तो आपको दोनों में ही ट्रिपल सिम नहीं मिलती। और वारंटी है वीवो में फाइव जी की, एम आई में है फोर जी की और दोनों में आपको फ्रंट में ग्लास मिलता है। बात करते हैं रैम की, तो वीवो में रैम है चार जी बी, छः जी बी और आठ जी बी की। एम आई में रैम है छः जी बी और आठ जी बी की। वीवो की है मेमोरी एक सौ अट्ठाईस जी बी की, एम आई में है चौंसठ जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी की। वीवो में आपको एंड्रॉइड ट्वेल्व मिलता है, एम आई में है एंड्रॉइड इलेवन। बात करते हैं प्राइस की, वीवो का है पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एम आई का है एक्सपेक्टिव प्राइस पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है, अगर आपको ओनली गेमिंग के लिए फ़ोन लेना है तो आप वीवो के साथ जा सकते हो, नहीं तो आप एम आई के साथ भी जा सकते हो।